दोस्तों ये है वो साइट जिसमें हम फोर सीलिंग की कंप्लीट वायरिंग सिखाएंगे, ए टू जेड किस तरह से हम वायरिंग करते हैं। ओके, तो यहाँ पर देख सकते हैं ये पूरा डिज़ाइन है। यहाँ पे लाइट्स लगेगी, कोप लाइट्स लगेगी, एक फ़ैन लगेगा, बस ज़्यादा कोप लाइट्स लगेगी और लाइट्स भी बहुत ज़्यादा लगने वाली है। तो वायरिंग किस तरह से की जाएगी,
लेकिन अब हम एक नक्शा बनवा रहे हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे भाई लोग कितनी मेहनत कर रहे हैं। देखिए हमारे भाई हैं, ये देखिए कितनी मेहनत चल रही है नक्शे के ऊपर। अब इस नक्शे के ज़रिए हम आपको बताएंगे किस तरह से वायरिंग हमने फोर सीलिंग के अंदर की है। तो हमारे भाइयों के लिए एक लाइक तो ज़रूर करिए।
सबसे पहले हम आपको डिज़ाइन का थोड़ा सा तारुफ करवाते हैं। यहाँ पर यहाँ पर देखेंगे तो इस तरफ एक कोप लाइट लगेगी बीच में, ओके, और यहाँ इसके साइड में एक और कोप लाइट है, यहाँ पर भी कोप लाइट लगेगी, दो हो गए। और तीसरी कोप लाइट इस ट्रायंगल शेप के अंदर लगाई जाएगी, ये तीसरी कोप लाइट है, ठीक है। चौथी कोप लाइट यहाँ उसके सामने एरिया में लगाई जाएगी, जो सबसे बड़ी कोप लाइट होगी, ठीक है। और सेंटर में एक स्क्वायर टाइप की एक कोप लाइट है, यहाँ पर लगेगी, ठीक है, इसकी भी वायरिंग करेंगे। और यहाँ पर एक और छोटा सा इसके अंदर भी कोप लाइट लगेगी, एक और ट्रायंगल शेप है, इसमें भी कोप लाइट लगेगी। ये हो गया फाइनल। अब हम आपको गिनवा देते हैं कितने कोप लाइटें हैं। तकरीबन सात कोप लाइट सेंटर सेंटर के अंदर है और साइड बॉर्डर में एक और है, ठीक है। अब लाइट आपको बताते हैं लाइटें कहाँ कहाँ पे इंस्टॉल होगी, फिर हम वायरिंग दिखाएंगे। एक लाइट यहाँ सामने की तरफ लगेगी, फर्स्ट लाइट, ठीक है, और एक लाइट यहाँ सेंटर के अंदर लगेगी, ठीक है। ये एक पट्टा है, एक दीवार का पट्टा है, एक दीवार के पट्टे में तीन लाइटें लगी, ये तीसरी लाइट है, तीन लाइटें एक पट्टे में हो गई। अब इस पट्टे में एक सेंटर में सिर्फ लाइट आएगी और एक सामने कॉर्नर है उसके अंदर यहाँ पे एक लाइट और आएगी, यानी कि दो पट्टों, दो दीवारों के अंदर तीन तीन लाइटें आएगी, यानी कि ये दूसरी दीवार है, दूसरी लाइट होगी, ठीक है, और दूसरी दीवार के कॉर्नर में ये तीसरी लाइट होगी, तीन हो गई ना। और यहाँ पर जो दो दीवारें बचती है उसके सेंटर में एक एक लाइट आएगी, एक इसके सेंटर में, एक पीछे वाले सेंटर में। ओके गाइस, आप देख सकते हैं यहाँ पेपर के ऊपर नक्शा पूरा फोर सीलिंग का उतार लिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक कोप लाइट है डिज़ाइन के अंदर, देख सकते हैं ये दूसरी कोप लाइट, ये तीसरी, ये चौथी, ये पांचवी, ये छठी, ये सातवीं, सात कोप लाइट और एक पूरा बॉर्डर के अंदर ये आठवीं कोप लाइट, ये आठ नंबर कोप लाइट है, ठीक है, ये अलग है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इन सभी का मैं कनेक्शन आपको दिखाऊंगा, जैसे कि मैंने आपको अभी वीडियो के अंदर प्रैक्टिकल दिखाया। और यहाँ पर लाइट की बात करें, ये लाइट भी आठ है, पैनल लाइट है या वाइट कलर की, मोम वाइट कलर जो भी लगाना चाहें आप, ठीक है। दोस्तों अब हम माल मटेरियल देख देते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये है फ्लेक्सिबल पाइप। हम फ्लेक्सिबल पाइप का ही यूज़ लेते हैं क्योंकि हेवी डिज़ाइन है और बहुत ज़्यादा तड़क भड़क है, तो इस हिसाब से अगर देखें तो हम फ्लेक्सिबल पाइप का यूज़ ज़्यादा कर लेंगे। केबल की बात करें तो one M M, one point five M M, two point five M M अगर फुल वायरिंग करनी हो तो ओके। तो यहाँ पर वन एम एम का हम यूज़ ले रहे हैं और इन्वर्टर के लिए भी यूज़ लेंगे, पॉइंट्स वगैरह के लिए भी यूज़ लेंगे। तो हम दो वायर निकालते हैं, दो वायर को हाथ में लेते हैं वन एम एम के और यहाँ पर हम साइज़ करेंगे। सबसे पहले हमने क्या किया, यहाँ पे जो कॉर्नर का लाइट था इसको साइज़ करेंगे। अब हम क्या करने वाले हैं, उस कॉर्नर को इस कॉर्नर से मिलाएंगे, यानी कि दो दीवारें हैं तो एक कॉर्नर की लाइट को दूसरी कॉर्नर से मिला देंगे। अब आप कहेंगे कि ये दोनों लाइट आपस में जलेगी एक साथ। जी हाँ दोस्तों, ये सेटअप इसी तरह से हो रहा है कि ये दोनों लाइटें आपस में एक साथ जलेगी। अब यहाँ पर दोनों कॉर्नर में छः लाइटें आ रही हैं, यानी कि तीन हमें स्टेप बनाने हैं। तो एक स्टेप हमने इस तरह से काटना है बिल्कुल बराबर साइज का, और तीसरा स्टेप भी इसी तरह से बराबर साइज का कट करना है, क्योंकि आमने सामने की दीवारों में तीन तीन लाइटें हैं तो हमें दो दो लाइटें एक एक स्विच से जलानी है। तो इस तरह से हम साइज़ करके काट सकते हैं। अगर आप अलग-अलग लाइट जला रहे हो तब आपको वायरिंग अलग करनी पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये तीन मॉडल हमने तैयार कर लिए, एक दो तीन, और बिल्कुल बराबर साइज के, ठीक है। अब यहाँ पर सेंटर वाला जो मैंने पॉइंट्स आपको बताया था, यहाँ पे ये जो सेंटर है इसके अंदर भी हम साइज़ करेंगे। तो यहाँ पर हम सेंटर के अंदर यहाँ पे सेट करेंगे, सिर्फ एक एक लाइट लगेगी एक एक दीवार में, एक इस दीवार में, एक सामने वाली दीवार में, आपको मैंने बताया। अब ये केबल के साथ में ही इन वायरों को खींचना है ताकि आपको ज़रूरत पड़े उतने ही वायर आपको निकालने पड़े, ठीक। तो यहाँ पर देखिए इस लाइट को उस लाइट से मिलवाना है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने मिला दिया और कट कर दिया। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं, एक बार ट्राई करते हैं लाइट वायर। अब ये वायर थोड़ा लॉन्ग होना चाहिए, ओके। तो अब हम कोप लाइट जमाएंगे। एक कोप लाइट यहाँ पर है, एक कोप लाइट यहाँ पर है, ठीक है। ये दूसरी सबसे बड़ी कोप लाइट है और ये सबसे छोटी कोप लाइट है बीच में, और एक यहाँ पर है जो थोड़ी सी बड़ी है बीच वाली एरिया में, और ये सबसे बड़ी है, यानी कि दो सबसे बड़े हैं, दो थोड़े शॉर्ट हैं और दो बिल्कुल ही छोटे हैं। छः यहाँ बॉर्डर में है और एक बीच में सेंटर में है। तो अब हम इसकी वायरिंग का साइज़ कैसे करेंगे, सबके वायरिंग करने का तरीका अलग-अलग होता है गाइस। आप कमेंट ना कीजिएगा कि ये तरीका गलत है, मेरा तरीका ये है, आप लोगों का तरीका क्या है वो आपको मालूम होना चाहिए। इलेक्ट्रिशियन भाई कोई भी नाराज़ ना हो, ठीक है। तो आप देख सकते हैं हमने एक वायर को साइज़ किया और अब हम टेस्ट करते हैं क्या यही साइज में सभी कोप लाइट के अंदर फिट हो सकता है, ताकि हम बराबर साइज़ सभी काट लें। तो यहाँ पर देख सकते हैं सभी कोप लाइट के अंदर ये वायर फिट हो रहा है। तो इसका मतलब हम इसी इसी साइज़ से जितने भी कोप लाइट है हमारे आजू बाजू में छः सात बोर्ड कोप लाइट है, इन सभी के हिसाब से कट कर लेंगे। थोड़ा सा एक्स्ट्रा करेंगे ताकि कनेक्शन में दिक्कत ना हो। अब यहाँ पर हमने एक वायर ये रहा पूरा, मैंने आपको बताया, ठीक है। इसको टेप लगाएंगे और यहाँ पर इसी के साइज़ का एक और कट कर लेंगे। जी हाँ दोस्तों, अब ये दूसरे कोप लाइट का हो जाएगा। यहाँ से कट करेंगे, फिर तीसरा भी कुछ इसी तरीके से कट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे बराबर साइज के तकरीबन छः पीस काट लेने हैं और एक छोटा काटना है, क्योंकि बीच में स्क्वायर है, उसके लिए आपको छोटा ही कर देना चाहिए। और वायरिंग ज़्यादा ख़त्म नहीं करें, क्योंकि ग्राहक मेहनत से लेके आते हैं, तो ग्राहक का भी थोड़ा सा ख्याल किया जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमने सात पॉइंट तैयार कर लिए, एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट, चार पॉइंट, पाँच पॉइंट, छः पॉइंट, सात पॉइंट, सात पॉइंट तैयार कर लिए। अब आप कहेंगे कि सात बटन से ये सात कोप लाइट जलेगी, तो यार स्विच बोर्ड में तो जगह ही नहीं रहेगी, वायरिंग करने की दिक्कत हो जाएगी। तो मैं आपको अभी बताता हूँ ये सभी कोप लाइट कैसे जलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं येलो कलर के और वाइट कलर के आसपास आजू बाजू में कर दें इस तरीके से, और टेप लगा करके बिल्कुल फिक्स कर दें कि भाई अलग अलग है, ताकि आपको बाद में ये दिक्कत ना हो करने की, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं येलो येलो के हल्का सा टेप लगा दें और वाइट के भी हल्का सा टेप लगा दें इस तरह से। ये दोनों डिवाइड हो गए, यानी कि एक न्यूट्रल हो गया, एक फेज़ हो गया, ठीक है। तो न्यूट्रल हम वाइट कलर को बनाना चाहते हैं, अभी हमने डिसाइड नहीं किया, बाद में डिसाइड करेंगे, क्योंकि वायरिंग करते समय कुछ भी डिसाइडमेंट नहीं होता है कभी-कभी कोई कोई सिचुएशन के अंदर, ओके। तो यहाँ पर जितने भी वायर हैं हम सभी वायरों को छील लेंगे, वाइट वाइट को छील लेंगे, येलो येलो को छील लेंगे, ओके। तो इस तरह से हमने यहाँ पर छील लिया और जितने भी ये वायर हैं गाइस, इन सभी को आपस में जोड़ देना है। जी हाँ दोस्तों, अब आप कहेंगे ऐसा कैसे, अगर आप जोड़ दोगे तो एक ही स्विच से सारी कोप लाइटें चलेगी। जी हाँ दोस्तों, ये बीच की जितने भी कोप लाइट हैं, साइड बॉर्डर के नहीं, बीच की जितनी भी कोप लाइट हैं जो साथ हमने कोप लाइट लगाई, वो सभी एक स्विच से ही जलेंगी, क्योंकि पॉसिबल नहीं है। अगर आप अलग-अलग लगाओगे तो बहुत सारी वायरिंग लगेगी और एक एक कौन जलाना चाहता है, ठीक है।
दोस्तों डायग्राम के थ्रू आपको समझाता हूँ कोप लाइट कैसे वर्क करेगी। आप कंफ्यूज हो गए होंगे कि कोप लाइटों को एक साथ क्यों जोड़ा आपने, तो वो वर्क कैसे करेगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं एक पॉइंट से सभी कोप लाइटों को चलाऊंगा। यहाँ पे चार कोप लाइट मेंशन किया है, लेकिन वहाँ पे मैंने सात कोप लाइट लगाई है, ठीक है। तो चार से आप समझ जाएंगे। तो आप देख सकते हैं फेज़ फेज़ को मैंने इस तरह से कनेक्ट किया, ठीक है, और न्यूट्रल न्यूट्रल को आपस में कनेक्ट कर दिया। तो आपस में कनेक्ट करने से क्या होगा कि जितने भी यहाँ पे एक पॉइंट डालेंगे, एक कनेक्शन देंगे, तो सभी एक साथ ऑन हो जाएंगे। यहाँ से जैसे न्यूट्रल निकालेंगे और फेज़ निकालेंगे, तो ये फेज़ क्या करेगा,
सबसे पहले फेस जो है फैन बॉक्स से होते हुए सीधा हमारे स्विच बोर्ड तक का साइज़ करके वायर निकल जाएगा। ये स्विच बोर्ड तक आ गया, ठीक है। न्यूट्रल का क्या काम होता है, सिर्फ फैन बॉक्स तक का ही काम होता है, यहीं तक का, बस इतना ही काम होता है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से वर्क कर रहा है उस पोर्सलिन के अंदर जो मैंने सात लड़ियाँ बनाई थी, सात अलग अलग, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम पाइप का साइज़ करेंगे, इस तरह से फ्लेक्सिबल पाइप का साइज़ करेंगे। एक पाइप साइज़ कर लेना है, इसी के नाप से आप पूरा पाइप साइज़ कर लेना है। यहाँ पर इस तरीके से कट कर देंगे, बस ये एक पाइप तैयार, ओके। अब इसी के साइज़ पर आपको सारे साइज़ कर लेने हैं। ये दूसरा पाइप तैयार, ओके। इस तरह से अभी हम आपको फिटिंग करके भी दिखाएंगे गाइस किस तरह से होती है फिटिंग, ओके। ये तीसरा पाइप, तो इस तरह से पूरे सात पाइप आपको कट कर लेने हैं। ये देख सकते हैं ये सात पाइप हमने कट कर लिए, ठीक है। अब यहाँ पर इसमें से एक पाइप लेंगे और एक पाइप के अंदर आप एक वायर को ऐड करेंगे, यानी कि सात वायर आपने बनाए थे, सात कोप लाइट बनाई थी, तो सात वायर में से एक वायर लेंगे और एक पाइप के अंदर इंस्टॉल करेंगे कुछ इस तरीके से। पाइप अंदर इस तरह से डालिए और हाफ इंच इसका आपको पाइप मंगवाना है गाइस, एक इंच इसका ना मंगवाए, बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है, उसके अंदर ज़्यादा वायरिंग डालनी पड़ती है, तब आप मंगवाए, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक वायर बिल्कुल रेडी हो चुका है, हल्का सा ये तार बाहर निकलना चाहिए ताकि हमें मालूम हो जाए, ओके। और यहाँ पर आपको इसे टेप कर दें ताकि पाइप जो है बाहर ना निकले और वायर जो है अंदर बाहर ना हो, ठीक है। तो ये देख सकते हैं भाई एक वायर तैयार। इसी तरह से अब हम बड़े वाले पाइप, मतलब बड़े वाले जो वायर है जो हमने शुरू में बनाए थे, उसके लिए भी आप इसी तरह से पाइप के अंदर वायर डालें। इससे क्या होगा कि जो फोर सीलिंग वाले होंगे जब जालियाँ लगाएंगे और या पीओपी वगैरह करेंगे तो तार अंदर चिपक के ना, ओके, क्योंकि तार वाकई में चिपक जाते हैं या फिर वो कैंची से कट करते हैं तो कट भी हो जाते हैं कभी कभार तार। तो आपको इस तरह के पाइप का यूज़ ले सकते हैं या फिर आप कड़क वाला जो पाइप आता है जो हम फिटिंग में यूज़ लेते हैं वह भी यूज़ ले सकते हैं आपकी इच्छा अनुसार, ओके। और हम डायग्राम में अभी आपको बताएंगे किस तरह से वायरिंग कर रहे हैं और डायग्राम में दिखाएंगे कैसे कैसे हमने सेटअप किया। यहाँ पर अब हम देख सकते हैं ये एक पाइप बिल्कुल बड़ा वाला तैयार हो गया। इस तरह के मैंने तीन पाइप बनाए थे, तो तीनों के अंदर ये पाइप डाल लें ताकि बिल्कुल अच्छे तरीके से फिक्स हो जाए, ओके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एक पाइप को तैयार कर लिया। तो इस तरह के तीन पाइप हमने बनाए थे, एक दो तीन, यानी कि छः लाइटों के लिए तीन पाइप बनाए थे और दो लाइटों के लिए एक पाइप बनाए थे, यानी कि चार पाइप, ओके। तो चार पाइप हमने रेडी कर लिए।
यहाँ पर अब हम वायरिंग करेंगे। तो यहाँ पर कॉर्नर वाली जो लाइट है इसके अंदर हमने वायर छोड़ दिया, ये वाला, ठीक है। अब आपको एंगल के सहारे सीधा जाना है और दूसरे कॉर्नर के अंदर अटैचमेंट देना है। टेप की मदद से आप इसे फिक्स कर सकते हैं, ठीक है, ताकि इधर उधर ना हो। हालांकि ये कभी-कभार टेप खोल देते हैं जब वो पीओपी वाले होते हैं, ठीक है, वो अपने हिसाब से सेटअप कर देते हैं, लेकिन हम टेप लगा करके, इलेक्ट्रिशियन भाइयों को मैं समझा रहा हूँ, टेप लगा करके आप फिक को फिक्स कर देना है ताकि बार-बार आपको बुलाए ना, ठीक है। तो ये देख सकते हैं दो लाइटें हमने फिट कर दी, यहाँ से ले करके सीधा यहाँ तक। अब आप कहेंगे कि एक स्विच से ये दोनों ही जलेगी। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे प्लानिंग यही की गई है कि एक स्विच से सामने वाली दो लाइटें जलानी है, तो इस हिसाब से वायरिंग कर रहे हैं, क्योंकि फोर सीलिंग में अलग-अलग तरीके की वायरिंग होती है गाइस, आप समझ नहीं सकते। आप अगर नए-नए इलेक्ट्रिशियन हो तो आपको बहुत समय लग जाएगा इस चीज़ को समझने में, ठीक है। तो मैं इलेक्ट्रिशियन भाइयों को कहना चाहता हूँ वीडियो को अच्छे से देखें, एंड तक देखें। तो ये देख सकते हैं सेंटर वाली जो लाइटें हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सेंटर वाली लाइट है, तो इसको भी हमने इसी तरह से लगाया, एक उस तरफ और एक इस तरफ। तो यहाँ से वहाँ तक एक लाइट जलेगी, मतलब दोनों एक साथ जलेगी। अब ये तीसरी लाइट है, तीसरा पाइप मैंने बनाया था आपके सामने, यह भी इस कॉर्नर से होते हुए सीधा सामने वाले कॉर्नर में सेटअप हो जाएगी। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि ये पाइप एंगल में फिट कैसे होता है। ये देखिए यहाँ पर जो एंगल है, इस एंगल के अंदर इस तरह से फिट कर सकते हैं, ताकि जब ये कटिंग करें, जाली वगैरह कटिंग वगैरह करें, तो आपका जो वायर है वो सामने ना आए, क्योंकि सामने आते ही कट हो जाता है, ठीक है। तो ये तरीका आपको ध्यान रखना है, टेप लगा करके फिक्स कर देना है। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि ये वायर यहाँ से होते हुए सीधा सामने की तरफ जा रहा है, ये भी एक ही पॉइंट से जलेगा। अब हम सेंटर वाला पॉइंट लगाएंगे, छः लाइटें तो हमने कंप्लीट कर लिए। अब सेंटर वाला पॉइंट हम ऐड करेंगे, तो सेंटर वाले पॉइंट के लिए थोड़ा सा बड़ा वायर है, क्योंकि रूम का साइज जो है ना वो थोड़ा लंबाई में थोड़ा ज़्यादा है, तो इसका थोड़ा सा बड़ा होगा पाइप। तो हम क्या कर रहे हैं, सेंटर में एक ही लाइट आ रही है, तो यानी कि तीनों, अगर हर दीवार में आप देखोगे तो तीन तीन लाइट नज़र आएगी। सामने देखोगे तीन आएगी, इस तरफ देखोगे तीन आएगी, इस तरफ देखोगे तीन तीन आपको लाइटें नज़र आने वाली है, यानी कि आठ लाइटें हम पूरे स्क्वायर में लगा रहे हैं। तो ये देख सकते हैं भाई साहब, यहाँ से होते हुए सामने की तरफ हमने एक लाइट फिट कर दी। अब आप कहेंगे कि इसके कनेक्शन कैसे होंगे भाई साहब, कनेक्शन कहाँ से आएंगे, ये चलेंगे कैसे? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ लाइटें यहाँ पर हमने इंस्टॉल कर दिया है कुछ इस तरीके से। अब हम फोर सीलिंग के जो कोप लाइट होते हैं वह फिट करेंगे। ये देखिए भाई, सहरा बना दिया, दूल्हे का सहरा जो होता है ना वह बना दिया मैंने लाइट के पाइप को, ठीक है। तो अब हम इस सहरे को कैसे लगाएंगे, पहले मैं यहाँ पर फिक्स कर देता हूँ ताकि इधर उधर ना हो। ये पूरे सात पाइप है। अब इन सातों पाइपों में से एक पाइप हम लेंगे ये बीच वाले स्क्वायर के लिए, ठीक है। ये छोटा पाइप है थोड़ा सा, ठीक है। तो हम ये सेंटर के अंदर जो स्क्वायर है इसके अंदर हम लगाएंगे कोप लाइट।
अब यहाँ पर हमारे पास बाकी के छः पाइप बचते हैं जो बराबर साइज़ के हैं, तो किसी भी एक पाइप को उठाइए और इसे किसी भी एक कोप लाइट में डाल सकते हैं। जैसे कि ये ट्रायंगल शेप है तो इसके अंदर हम डालना चाहते हैं तो ये देख सकते हैं इसके अंदर आप किसी भी जगह डाल सकते हैं, मतलब पूरे ट्रायंगल के अंदर आप कहीं पे भी फिट कर सकते हैं इसके वायर को। तो आप देख सकते हैं हमने चैनल के अंदर फिट कर दिया है एक वायर, ठीक है। तो दो कोप लाइट हमने फ्री कर दी। अब यहाँ पर तीसरी कोप लाइट बचती है, तो यहाँ तीसरी कोप लाइट इसके अंदर से डालेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं ये तीसरी कोप लाइट है, थोड़ी बड़ी है तो इसके अंदर भी हम डालेंगे और किसी भी तरफ डाल सकते हैं, मतलब इस पूरे एरिया में आप किसी भी एक चैनल के अंदर फिट कर सकते हैं गाइस, ठीक है। क्योंकि कोप लाइट क्या है कि पूरी राउंड शेप में ही घूमती है, मतलब आप जितनी भी कोप लाइट है वो पूरी ही घूमेगी, चाहे कहीं पे भी आप वायर लगा दो, ठीक है। तो अब यहाँ पे चौथा कोप लाइट है, इसको सबसे बड़ा साइज़ दिया गया है, ये वाला सबसे बड़ा है। इस तरह के दो साइज़ हैं बड़े-बड़े, तो इस सभी के अंदर हम सिमिलर साइज़ के पाइप फिट कर सकते हैं। ये देख सकते हैं यहाँ पर हम इसको भी फिट कर रहे हैं। ये भाई साहब कोप लाइट बिल्कुल रेडी, ओके। अब यहाँ पर एक और कोप लाइट सेटअप करनी है। यहाँ पर देख सकते हैं इस तरफ, तो इस तरफ से हमें निकालना है। गाइस याद रखिएगा चैनल के अंदर अंदर ही निकालना है, चैनल के नीचे से नहीं होना चाहिए वायर, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी फोर सीलिंग करते समय, ठीक है। तो ये देख सकते हैं हमने बड़े वाले कोप लाइटों को फिट कर दिया। अब दो बचते हैं और छोटे वाले कोप लाइट, यहाँ पर एक ये वाला और एक ट्रायंगल शेप, तो यहाँ पर भी हम इसको डालते हैं। अब आप कहेंगे कि किस चैनल में डाल रहे हो ये तो बताओ, थोड़ा सा आगे चलिए, वीडियो को लाइक करते चलिए। अभी हम आपको बताएंगे कहाँ पर इसको फिट करना है। तो ये देख सकते हैं भाई साहब, ये सेकंड लास्ट हमने फिट कर दिया। अब हमारे पास एक और ट्रायंगल शेप वाला, अ, कोप लाइट बचा है, उसके अंदर भी हम फिट करके दिखाते हैं किस तरह से फिटिंग की जाती है इसके अंदर। तो ये देख सकते हैं ये वाला ट्रायंगल शेप है और यहाँ पर देख सकते हैं इसका चैनल कुछ इस टाइप का होता है। तो इस गैप के अंदर आपको डाल देना चाहिए इस तरीके से, ताकि जो, अ, कोप लाइट, अ, लगाते समय हमें मालूम हो जाए कि यहीं पे है, या फिर उस जो फोर सीलिंग वाले को भी मालूम हो जाए कि यहाँ पर ही इसने सेटअप किया है कोप लाइट, ठीक है। ये देख सकते हैं कभी कभार यहाँ चोट भी लग जाती है हमारे, तो इस चीज़ का ख्याल कीजिएगा गाइस। ये दूसरी कोप लाइट है, ये इसको जलाएगी, मतलब यहाँ पर चलेगी एक कोप लाइट। ये सब अलग-अलग है इसलिए अलग-अलग वायर डालना पड़ रहा है, नहीं तो एक ही वायर में सभी कोप लाइट जल जाती है, ठीक है। ये सबसे बड़ी है तो इसके अंदर भी एक ही वायर से, और ये सबसे छोटी है और ट्रायंगल शेप की है। और यहाँ पर देख सकते हैं ये भी लाइट बिल्कुल हमने अच्छे तरीके से फिट कर दी, और ये लास्ट वाली ट्रायंगल शेप है। और इस सभी को चलने के लिए एक पॉइंट की ज़रूरत पड़ेगी, ये सभी एक पॉइंट से जलेंगे। पॉइंट गिनते हैं, एक पॉइंट से ये दो लाइटें जलेंगी, दूसरे पॉइंट से यह दो लाइटें जलेगी, तीसरा पॉइंट यहाँ से दो लाइटें जलेगी, चौथा पॉइंट यहाँ से दो लाइटें जलेगी, पांचवा पॉइंट यहाँ पे एक पूरी कोप लाइट होगी लंबी वाली स्क्वायर पूरा बॉर्डर। और छठा पॉइंट ये जितने भी हमने छोड़े हैं एक एक करके कोप लाइट, ये छठा पॉइंट है, सिक्स नंबर पॉइंट, ठीक है। और सातवां पॉइंट एक फ़ैन का होगा, बीच में एक फ़ैन लगेगा। तो गाइस सात पॉइंट यानी कि सात स्विच, सात स्विच से ये सभी वर्क करेंगे। अब हम स्विच तक एक एक वायर को ले जाएंगे। यहाँ से हम एक वायर को साइज करेंगे, सिर्फ एक वायर को यहाँ से होते हुए सीधा हमारे सामने वाले जो जंक्शन है छोटा सा वहाँ तक साइज़ करेंगे। और यहाँ से होते हुए जैसे जैसे आपने वॉल कटिंग की उस हिसाब से आपको ये वायरिंग ले जानी है जहाँ पे आपका स्विच बोर्ड लगा हुआ है। ये देख सकते हैं नीचे की तरफ यहाँ पे स्विच बोर्ड है, इस हिसाब से हम थोड़ा सा इस वायर को कट कर लेंगे यहाँ पर, ठीक है, थोड़ा एक्स्ट्रा करना है, ठीक है। तो ये एक पॉइंट रेडी हो गया है। अब दूसरा पॉइंट यहाँ से ले जाएंगे, यानी कि दूसरी लाइट से हम साइज़ करेंगे, यहाँ से होते हुए यहाँ तक आएंगे और यहाँ से सेंटर तक लेंगे। अब सेंटर से हम जो हमारा वायर हमने कट किया था उसी के साइज़ का कट कर लेंगे ताकि बराबर साइज़ बन जाए, ठीक है। तो ये दूसरा पॉइंट भी हमने इसी तरह से रेडी कर लिया है। इस तरह से आपको सात पॉइंट तैयार कर लेने हैं। ये देख सकते हैं एक वायर, एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट, चार पॉइंट, पाँच पॉइंट, छः पॉइंट, ये सात पॉइंट, सात पॉइंट तैयार हैं। और एक न्यूट्रल जो सभी लाइटों को जलाएगा, ओके, सिस्टम न्यूट्रल कहा जाता है। अगर नहीं जानते हो तो मैंने और वीडियो बना रखी है सिस्टम न्यूट्रल होता क्या है, इसके ऊपर डिटेल्ड है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा या फिर आई बटन में मिल जाएगा, जाके ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर हम स्प्रिंग वायर को डालते हैं और इस डब्बे तक हम इस वायर को खींचेंगे। ये हमने स्प्रिंग वायर को खींचा और यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, इस वायर को जितने भी ये सात वायर हैं गाइस, सात वायर हैं, इन सभी को मैं कनेक्शन करूंगा और खींच लूंगा। अब आप कहेंगे न्यूट्रल फेज़ वगैरह कहाँ पर है भाई साहब, इसके बारे में हम आपको बाद में बताएंगे। मैं आपको सिर्फ मेन मेन पॉइंट्स दिखा रहा हूँ। और न्यूट्रल फेज़ का काम क्या होता है, ऑन ऑफ करना, मतलब सभी लाइटों को जलाना। मैं आपको पॉइंट्स डालना सिखा रहा हूँ कि फोर सीलिंग के अंदर पॉइंट्स कैसे डाले जाते हैं, ओके। तो ये देख सकते हैं भाई साहब यहाँ पर वायरिंग पूरी आ चुकी है और हमने जहाँ पर चिन्ह मार्क लगाया था, टेप लगाया था हल्का सा एक, तो उसका उतना जितना खींचना है बस वहाँ तक आपको खींचना है और इस वायर को यहाँ पे लपेट के छोड़ दीजिए। आप यहाँ पर पहले साइज़ कर लें कि स्विच बोर्ड तक आ तो रहा है। जी हाँ दोस्तों, स्विच बोर्ड तक आ रहा है। अब हम इसको खोल लेंगे और बिल्कुल यहाँ पे लपेट देंगे।
आगे की कहानी सुने। यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, एक वाइट कलर का न्यूट्रल लेंगे, क्योंकि हमने फैसला कर लिया वाइट कलर का न्यूट्रल बनाना है। तो पॉइंट को वाइट कलर के न्यूट्रल से इस तरह से टेप लगाएँ और यहाँ पर इसके साइज़ का कट कर लें। अब आप कहेंगे कि क्या ये भी स्विच बोर्ड तक जाएँगे? जी नहीं दोस्तों, ये यहीं पे कट होंगे, फ़ैन बॉक्स के अंदर ही कट हो जाएँगे यहाँ पर, ठीक है। तो ये एक पॉइंट के लिए हमने एक वायर बनाया और इन दोनों वायरों को एक पाइप के अंदर इस तरीके से फिट कर दें। जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल स्विच बोर्ड के अंदर से ही आ रहा है और इसे इस तरह से फिट करके टेप वूप लगा करके फाइनल कर दें। जी हाँ दोस्तों, ये एक पॉइंट रेडी है। तो इस तरह के कब तकरीबन छः पॉइंट रेडी होंगे। सातवां पॉइंट फ़ैन का है तो वो वहीं पे रहने वाला है। छः पॉइंट यहाँ पर रेडी करेंगे हम, ठीक है, जिसमें से चार पॉइंट बड़े होंगे जो हम बॉर्डर के अंदर लगाएँगे। तो ये देख सकते हैं भाई साहब, हमने चार पॉइंट बड़े-बड़े तैयार कर लिए। तो हम क्या करेंगे, चैनल के ऊपर से यानी कि पत्तियों के ऊपर से ले जाते हुए यहाँ से होते हुए सीधा कॉर्नर वाली जो लाइट है इसके अंदर हम फिट कर देंगे। ये देखिए यहाँ पर अब जब लाइट लगेगी, जब हम, अ, फोर सीलिंग फाइनल हो जाएगी, जब हम वायरिंग करने के बाद लाइटिंग लगाएंगे तो ये दोनों वायर आपस में जुड़ जाएंगे, यानी कि इसके न्यूट्रल फेस दूसरी लाइट के न्यूट्रल फेस से जुड़ जाएंगे, जिससे क्या होगा कि सामने वाली लाइट और यह लाइट आपस में एक साथ जलेगी सिंगल पॉइंट से, ठीक है। अब दूसरा पॉइंट भी हम फिट करने वाले हैं, इसको भी चैनल के ऊपर से ऊपर से ले जाते हुए सीधा सेकंड वाली लाइट के अंदर, सेंटर वाली जो लाइट है इसमें आप कनेक्ट कर दें। अभी कनेक्शन नहीं करना है, कनेक्शन आप जब लाइट लगाएंगे तब करेंगे। आप अगर कमेंट करते हैं तो मैं इसका सेकंड पार्ट भी बना दूंगा जिसमें हम आपको लाइटिंग वगैरह लगा करके सिखा देंगे। तो ये कनेक्शन यहाँ से जुड़ेगा और सामने लाइट जलेगी, ठीक है। और अब यहाँ पर आप देखिए ये तीसरा पॉइंट है, तीसरा पॉइंट भी कुछ इसी तरीके से ले जाएंगे और सामने वाले जो सेंटर कॉर्नर के अंदर दिखाई दे रहा है इसको भी यहाँ पर चिपका देंगे भाई साहब, यहाँ पर इस तरीके से मुंह इसका बांध देंगे टेप से, और ताकि मालूम हो जाए कि भाई यही वायर आपस में जुड़ने वाले हैं। अलग-अलग रखोगे तो आपको मालूम नहीं पड़ेगा कि कौन सा वायर है। अब यहाँ पर चौथा पॉइंट जो फोर्थ नंबर पॉइंट है ये निकालेंगे, यहाँ से निकालेंगे और यहाँ से निकालने के बाद ये देखिए गलती हो गई ना, तो आप चैनल के नीचे से ना ले जाएं, चैनल के ऊपर से ले जाएं, ठीक है। तो यहाँ से होते हुए सीधा सामने वाले पॉइंट्स में ले जाएंगे और यहाँ से दो लाइटें जलेगी, एक सामने वाली कॉर्नर, एक बीच वाली कॉर्नर, ठीक है। तो ये भी हम टेप करके बिल्कुल फिक्स्ड कर देंगे। ये देख सकते हैं गाइस, यहाँ पर हमने फिक्स कर दिया। तो ये जितने पॉइंट है, चार पॉइंट हमने लगा दिए तो आठ लाइटें जलेगी, एक पॉइंट से दो लाइटें, ठीक है, तो आठ लाइटें, चार पॉइंट से आठ लाइटें, यानी चार स्विच से आठ लाइटें जलेगी। अब ये कोप लाइट लगा रहे हैं, ये बॉर्डर वाली कोप लाइट है, तो इसको हम बिल्कुल बाजू में कर देंगे ताकि हमें मालूम हो जाए कि भाई यहाँ पे ही हमने कोप लाइट लगाई थी। तो यहाँ पे ये जो चैनल नज़र आ रहा है, इसके चैनल के अंदर डाल दीजिए, बस बिल्कुल फाइनल। अब यहाँ से पूरी कोप लाइट राउंड करेगी, मतलब यहाँ से स्टार्ट होगी और यहीं पे ख़त्म होगी, और ये लाइट का साइड में और ये कोप लाइट, इस तरीके से हमने डाल दिया है। गाइस कैसी लग रही है वीडियो, लाइक ज़रूर करते जाइए, ठीक है। तो यहाँ पर अब देख सकते हैं दो कॉर्नर में मैंने लाइटें लगाया था कॉर्नर के अंदर, तो ये देख सकते हैं दो न्यूट्रल निकालेंगे, दो फेज़ निकालेंगे, और ये आपस में जुड़े हुए थे, आपने देखा है वीडियो के अंदर। तो मैंने कुछ इस तरीके से एक इस कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर तक न्यूट्रल फेज़ लेके आ गया। अब इसको ऑपरेटिंग कैसे करें, मतलब आपके दिमाग में यही सवाल आ रहा था कि इसे चलाएंगे भाई कैसे चलाएंगे। तो यहाँ से क्या है कि मैं एक और वायर को निकाला था जो न्यूट्रल फेज़ था, आपने देखा एक लाइट के अंदर चार वायर आ रहे थे, जिसमें से दो वायर सीधा हमारे स्विच बोर्ड से आ रहे थे, ठीक है। तो अब आपको मैं दिखाता हूँ, यहाँ पर जो न्यूट्रल है वो तो ऊपर फैन बॉक्स के अंदर रुक गया, यहाँ पर न्यूट्रल आपस में एक जगह हो गए, लेकिन जो फेज़ है वो यहाँ से होते हुए सीधा फैन बॉक्स से होते हुए सीधा स्विच बोर्ड में आ रहा है। तो एक पॉइंट यहाँ से आएगा और करंट फैल जाएगा सभी लाइटों में। अब वो कैसे फैलेंगे, जैसे कि देख सकते हैं आप, यहाँ से दो न्यूट फेज़ को आपस में जोड़ेंगे जब सीलिंग कंप्लीट हो जाएगी, और यहाँ से न्यूट्रल को जोड़ेंगे और एक एक वायर निकालेंगे और यहाँ पे एक पैनल लाइट यानी एलईडी लाइट वगैरह जोड़ेंगे, तो इसी लाइन से ये बल्ब जलेगा, ठीक है। अब यहाँ से जो लाइन है वो बाईपास हो करके सामने वाले जो वायर है, मतलब दूसरे कॉर्नर के अंदर वायर है, उसके अंदर करंट पहुँचेगा और वो भी वर्क करेगा। यहाँ से करंट आएगा, ऑन होगा, यहाँ से आएगा, इसमें आएगा, इससे इसमें आएगा। तो मुझे उम्मीद है आपका ये कंफ्यूजन जो है वो काफ़ी हद तक दूर हो गया है। तो ये देख सकते हैं यहाँ से एक पॉइंट जलेगा, बटन दबाएंगे, कनेक्शन होगा, करंट पहुंचेगा, यहाँ से होते हुए सामने वाली लाइट में करंट पहुंच जाएगा। यानी कि एक बटन से दो लाइटें जली, दूसरी लाइट यहाँ से करंट दौड़ता हुआ यहाँ पे आएगा, यहाँ से दोनों को चिपका देंगे और लाइट भी कनेक्शन कर देंगे। यहाँ से करंट दौड़ता हुआ सीधा कनेक्शन होने के बाद इस लाइट के अंदर पहुँच जाएगा, तो ये भी लाइट जल जाएगी, यानी कि दो लाइट एक पॉइंट से। ये तीसरी लाइट भी कुछ इसी तरह से जलेगी। और कोप लाइट के लिए सेपरेट एक अलग वायर आया और वो यहाँ पर सेट हो गया। अब यहाँ पर देख सकते हैं इन दोनों को एक पॉइंट में कनेक्ट करना है, ठीक है। तो ये देख सकते हैं वाइट कलर के जितने भी वायर आ रहे हैं पाइप के थ्रू, यहाँ पर पाइप के थ्रू आ रहे हैं, इन सभी को आपस में एक जगह कर लें, यानी कि वाइट कलर के जो वायर है वो न्यूट्रल हैं, तो इन सभी न्यूट्रलों को एक जगह पे कर लें। और ये न्यूट्रल आ कहाँ से रहे हैं, एक यहाँ से आ रहा है, दूसरा यहाँ से आ रहा है, तीसरा यहाँ से आ रहा है, चौथा यहाँ से आ रहा है, चार न्यूट्रल यहाँ से आ रहे हैं और एक कोप लाइट से आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर एक सिस्टम न्यूट्रल था, तो ये वाइट कलर का सिस्टम न्यूट्रल है। इन सभी न्यूट्रलों को आपस में जोड़ने के लिए ये देख सकते हैं यहाँ से होते हुए ये सिस्टम न्यूट्रल आया और ऊपर आएगा और सीधा जो जितने भी वायर है वाइट कलर के, इन सभी के अंदर कनेक्ट हो जाएगा, जिससे क्या होगा, न्यूट्रल स्विच बोर्ड से अलग ही मिल जाएगा।
अब सिस्टम न्यूट्रल को समझते हैं। यहाँ पर ये देख सकते हैं फ़ैन बॉक्स है और ये स्विच बोर्ड है, ठीक है। और यहाँ पर चार लाइटें दीवारों के अंदर, सॉरी छत के अंदर चार लाइटें हैं। तो सिस्टम न्यूट्रल हम आपको समझाते हैं पहले, क्योंकि आपको समझ में नहीं आया होगा, ओके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इन लाइटों के अंदर दो दो वायर होते हैं इस तरीके से, एक न्यूट्रल एक फेस। तो क्या करना है, जो न्यूट्रल होता है वो आपको मालूम है सीधा फैन बॉक्स के अंदर आके रुक जाता है, स्विच बोर्ड तक नहीं जाता। दूसरी लाइट का भी न्यूट्रल, तीसरी लाइट का भी न्यूट्रल और चौथी लाइट का भी न्यूट्रल फैन बॉक्स तक आके रुक जाते हैं और आपस में भिड़ जाते हैं इस तरीके से। अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, जो सिंगल न्यूट्रल होता है, जो सिस्टम न्यूट्रल जिसे मैं बोलता हूँ, वह स्विच बोर्ड से आता है और यहाँ पर निकल के यहाँ से होते हुए सीधा इसके अंदर कनेक्शन हो जाता है। तो इस तरह से सिस्टम न्यूट्रल वर्क करता है।
तो हम अच्छे तरीके से टेप वगैरह कर लेंगे। यहाँ पर आपको समझाने में थोड़ी सी दिक्कत होगी, क्योंकि आपको समझने में भी दिक्कत होगी, यहाँ पे बहुत सारा जंजाल है, ठीक है, तो समझ में, में दिक्कत होगी, लेकिन आपको अच्छे तरीके से वायरिंग तो समझ में आ ही गई होगी कैसे हम वायरिंग फैलाते हैं फोर सीलिंग के अंदर।
अब कनेक्शन दिखाते हैं आपको। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने कैसे किया था, ब्लैक कलर से आपको मेंशन करवाते हैं। यहाँ से होते हुए यह जो लाइट का वायर है ये इस लाइट के अंदर कन्वर्ट कर दिया था, ठीक है, आपने देखा होगा वीडियो के अंदर पीछे। तो यहाँ से अब दूसरी कनेक्शन जो है वो यहाँ से होती हुई ये इस लाइट सेंटर वाली लाइट से मिल जाती है, ठीक है, यहाँ से और यहाँ से। अब दूसरी तीसरी लाइट को हम इस तरह से मिलाएंगे, यहाँ से हमने मिलाया था, आपने देखा था, ओके। तो इस तरह से हमने तीन पॉइंट को तैयार किया था, एक स्विच से दो लाइटें जलेंगी, इस इस हिसाब से कनेक्शन किया था, ठीक है। अब यहाँ पर हम सेंटर वाली लाइट को कनेक्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से होते हुए यहाँ से सीधा निकलेगी और सीधा सामने वाली फ्रंट लाइट में ऐड हो जाएगी इस तरीके से। तो इस तरह से मैंने कनेक्शन किए थे। तो कनेक्शन तो बिल्कुल फाइनल है, एक स्विच दबाएंगे तो ये दो लाइटें जलेगी, ठीक है, दूसरा स्विच दबाएंगे ये दोनों, तीसरा दबाएंगे ये दोनों, ठीक है, और चौथा दबाएंगे ये दोनों। चार स्विच से आठ लाइट बल्ब वर्क करेंगे, ओके। अब ग्रीन कलर से हम मेंशन करेंगे कोप लाइटों की वायरिंग, ठीक है। तो मैंने किस तरह से कोप लाइट की वायरिंग की, फ़ैन बॉक्सेस के ज़रिए। फ़ैन बॉक्स के बीच में से यहाँ पे मैंने पाँच छः वायर निकाले थे, छः सात वायर निकाले थे। तो यहाँ से एक वायर ट्रायंगल शेप में गया, इस ट्रायंगल के अंदर एक पूरी कोप लाइट घूमेगी, ठीक है। और यहाँ से एक और वायरिंग निकली, यहाँ इस बड़े वाले पैनल के अंदर आई, और अब इसके अंदर हम वायरिंग लगा सकते हैं, सॉरी लाइट लगा सकते हैं।
तीसरे के अंदर ये छोटी वाली है थोड़ी सी, तो इसके अंदर भी लाइट लगेगी। यहाँ से हमने कनेक्शन लिया और एक और ट्रायंगल है, इसमें भी हमने एक वायर जोड़ा और यहाँ से इस बड़े वाले में भी जोड़ा, बिल्कुल करीब करीब, और यहाँ से हमने इसमें जोड़ा। एक एक करके हमने एक एक करके सभी के अंदर मैंने कनेक्शन निकाल दिए थे इस तरीके से कोप लाइट। फिर अंत में आप देख सकते हैं छोटा वाला डब्बा जो बीच में नज़र आ रहा है, इसके लिए एक अलग से कोप लाइट निकाला, ठीक है। तो यहाँ इस तरीके से मैंने सात कनेक्शन निकाले थे एक ही स्विच से। यहाँ पे ये देख सकते हैं सभी के लिए एक स्विच से वर्किंग किया और एक यहाँ से अलग निकलेगा वायर, जो अलग पॉइंट होगा वो इसके अंदर जुड़ेगा, जो बॉर्डर वाली यहाँ से पूरे बॉर्डर के अंदर हम कोप लाइट लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया कोप लाइट का कनेक्शन और लाइट बल्ब का कनेक्शन। अब यहाँ पर मेन कनेक्शन करना है, यानी कि मेन लाइन कैसे लेके आते हैं, तो इन सभी का मेन लाइन मैंने कैसे लगाया इसके डिटेल के साथ में बताते हैं। रेड कलर से हम इसको मेंशन करेंगे यहाँ पर, ओके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा नक्शा है, रेड कलर का पेन लेंगे। मैंने क्या किया था, यहाँ से एक वायर और उतारा और सीधा फैन बॉक्स में लेके आ गया, ठीक है। यहाँ से करंट आएगा, दोनों लाइटों में जलेगा। यहाँ से दूसरी लाइट का कनेक्शन यहाँ पे जोड़ा और यहाँ से करंट आएगा, सामने वाली लाइट में भी चलेगी। और यहाँ से एक और पॉइंट निकाला, इसमें जोड़ा, यहाँ से करंट आएगा, सामने वाली लाइट में भी करंट पहुँचेगा। और यहाँ से एक और पॉइंट निकाला और इस सेंटर वाले में लगाया और यहाँ से करंट सामने वाले पॉइंट में जोड़ेगा। तो चार वायर हो गए, चार वायरों से आठ लाइट, यानी कि चार पॉइंट सीधे स्विच बोर्ड में जा रहे हैं। और यहाँ पर जो कोप लाइट है, कोप लाइट इतने सारे स्विच तो नहीं लग सकते, लेकिन एक स्विच, एक वायर सिर्फ यहीं पे फैन बॉक्स में आया और इन सभी को कनेक्शन करके निकाल दिया। सॉरी, ये जो कनेक्शन है ये बिल्कुल अलग है, इसका एक अलग से वायर आया बॉर्डर वाली कोप लाइट का, ठीक है। इस तरीके से हमने पूरी वायरिंग की और स्विच बोर्ड के अंदर मात्र सात से आठ वायर फैन बॉक्स के अंदर आए और सात से आठ वायर सिर्फ स्विच बोर्ड के अंदर आए और हमने इसी तरह से वायरिंग को अंजाम दिया। डायग्राम के थ्रू आपको आसानी से समझ में आ गया।
लेकिन गाइस यही फोर सीलिंग के अंदर अलग-अलग तरीकों से वायरिंग भी होती है, ज़रूरी नहीं है मैं जैसे कर रहा हूँ वैसे ही आप भी करें, अलग-अलग तरीका होता है। अब ये मेन वायरिंग है, जो मेन कनेक्शन है, ये हम सप्लाई बाहर निकाल रहे हैं क्योंकि हम बाद में यहाँ से वायरिंग बाहर नहीं निकाल सकते। तो सबसे पहले हम जितने भी स्विच बोर्ड है, जहाँ पे गीज़र का, एसी का, जितना भी पॉइंट्स होते हैं वो सब अभी के अभी निकाल ले, ताकि हम बाद में दिक्कत ना हो, क्योंकि पीओपी होने के बाद आप कुछ भी बाहर नहीं निकाल सकते, ठीक है। तो ये हो गया भाई साहब बिल्कुल फाइनल वायरिंग। आपको लग रही होगी छोटी मोटी जंजाल, लेकिन जब आप फिटिंग करोगे, लाइटिंग वगैरह करोगे, उस समय आप देखोगे तो आपको यकीन होगा कि ये जंजाल किस चीज़ में बदल गया। ये है मेन सप्लाई जो एमसीबी बॉक्स तक जाएगी और इस लाइन को ऑपरेट करेगी। ये हो गया फाइनल फोर सीलिंग। अब इसे हम मेन लाइन में कनेक्ट करेंगे और ऑपरेटिंग करेंगे।